अगर आप इसको आइसे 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 फाल्तों आना बना करोंगे हाथ चाला इस पिर आगाए जैहिंद हम है संतों से आदो इस वीडियों लोग बात करेंगे पूरे हप्तवा का मतलब पूरे वीक का वर्काउट प्लान क्या हुआ कौन कौन से वर्काउट आप कर सकते हो घर जो भर पड़ा है तो इस वीडियों आपको पता चल जाएगा और आपको प्लाइन होती है उसको पकड़ा देंगे आप उसी तरीकी एक्सराइज करियेगा लेकिन मैटर ही है कि आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा समझना पड़े की तरीका क्या है भई या फॉर् आपको नीचे जाना होता है तो नहीं हो पा रहा है तो 90 डिगरी जा सकते हौ उपर आसकते हो अगर आप इसको आईसे इसे फाल्तों आना करोगे फाइदा नहीं होगा यह है इसको हम लोग आप कर सकते इसको बारा से पंदरा बार तीन से डिस्को लगाना है उसके बाद जो दूसरी इक सरसाइज होगी हमारी कहिए इसे उचा ग्राउंड हो आपको जुआ करना पड़ा गया फुर् नीचे उफर यह भी आप तीन सेट लगा सकते हैं बारा से पंदरा बार तीसरी जो एक्सरसाइज की चेस्ट के लिए अपने पैरों को उपर रख लेंगे और हाथों को नीचे रख लेंगे और नीचे जाएंगे तो यह तीन एक्सरसाइजेज जो आप बॉडी से कर सकते हैं इन तीनों के तीन तीन सेट लगाने यह तीन पुसाप आपके अपर चेस्ट मिड़ चेस्ट और लोवर चेस्ट तीनों फार के से पवार देंगे कौनों दिक्कत ने होगी यह आप कहीं भी कर सकते हो उसके बाद से हमारी चोथी एक्सराइज होगी चेस्ट के लिए आप करेंगे फ्लाइज यह ऐसे डंबल फ्लाइज कहें भी लेट जाओ डंबल को इसे रखो पूरा हाथों के स्ट्रेच मतलब जमीन में ट्रस नहीं होना चाहिए लेकिन थोड़ासा उसे उपर होगा फिर एकदम उपर सटाना नहीं है अगर आप सटाई दोगे तो जो प्रेसर होगा एकदम जीरो जाएकडे रिलक्स हो जाएगा तो रियक्स नहीं करना यहां पर ही रखना है नीचे गैए यहां पर आएक इतना है बखुत उस चॉड़ा करेंगी चेस के बीच में जो लाइन है उसको अच्छा करेगी चेस्ट का लुक बहुत बवाल कर देगी अब बवाल मचाने भुज़ता हेल्प करेगी पांच वी एक्सरसाइच डंबल ले लो मीड चेस्ट के लिए जिसे हमारा चेस्ट के गोला होके उभार के बहार आता है मास बढ़ता हुसमें डंबल को इसे पकड़ लो ठीक है करना है पुरी चेस्ट के बहारा जाएगी और करना है और रेपीटेशन हर एक एक एक्सरसाइच के आपको एक बार में करना है 15 से 20 से नहीं करना सुमौर के सिस्टम खटम होगा अब बात करें मंगल वार को मंगल वार को करने हैं ट्राइस से तिया देखो यह जो तीन मुवाली चीज ज़ी इसे कज़ें ट्राइसर इस से आपका जो डुलवा है फूरा जो और में वो बड़ा लगता है आपका बास से पीछे जारे हैं वोग आइसे यह पूरे ट्राइशब को आपको ट्रेंड करेंगे भी यह लेकिन तरीका यह अया आइसे नहीं कर रहे हैं फालतु और कुछ लोग आइसे कर रहे हैं यह चुछी आपा एक सब्साइज से का फाधा होगा तो पोईशन यह आर्च बनाओ और यह दूसरी जो एक्सरसाइज होगी वह आप कर सकते हैं कहीं भी बैठ के या कहीं भी खड़े हो के सिंगल हैंड एक्स्टेंशन कर सकते हैं आप अपने हाथों को ऐसे रखेंगे दूसरी एक्सरसाइज यह आपके लॉंग है के लिए बहुत ज़दा फादे मंद आपके लगे वहां आप संपोर ले सकते हैं ऐसे किया फिर नीचे गये फिर उपर आये इसक्वीज नीचे गये उपर है इसक्वीज अपने हाथों के बिच्छ नहीं ले जामने चैनल एंद के ज़सराय दूसरी अज़त यहां बहुत बोबार्व एक्सरसाइज है ट्राइज को फा लोग सब दोड़ा से 15 जब एक जब जाएगा तो तो मिलाब एक हां से तीन से दूसरी यह तीन से तीन से चेस अज़ा जाएगा और बाज़ी पर फटके बाहरा जाएगा आप बारी यागे सबसे बढ़ एक्सरसाइज की ट्राइसब बनाने की यह है बेंच डिप को उचा गा आपने सार फशों से लखें और हम अपने जात को की जांति यह उदर नहीं की पैसे ले जाएंगे और हम Catchतार में से लखेंगे एक इसे की नेचे एकिए शीज से अपको कंट्रोल अंचने मतलавно abundant ताइड कोरो मसाल शाये और मसाल म मसाल पर लोड दे लाब को यह रही इसे हम लोग कर रहे हैं चार सेट रेपिटेशन एक बार में पंदरा से बीस पंदरा से बीस सिलो आई से करने स्कोनों फादा नहीं होगा बाई शाचुंदर बाजी क्या हो रहा है तो यह बेस्ट एक्साइज है तो इस तरीके सापका ट्राइसे पंप्लीट हो सकता उसके इस तरीके से अब यहां पर रखा पूरा उपर जाएंगे डंबल को आएंगे फिर इस आएंगे पूरा खोलते हुए ऐसे डंबल प्रेस यह वन आप ता बेस्ट एक्साइज है तुम्हारे सोल्डर वागो भाग बहार देगी ऐसे कंट्रोल पुरा उपर कंट्रोल पुरा अब क्यों कि सामने सीशा नहीं है मेरा अंडबंड हो तो भाई माफ कर देना बाकी मैं करने के प्रयास कर रहा हूं सभी फॉर्म मतलब सीधा ले जाओ के कंट्रोल वे में फिर उपर कैमरा मत के बाद प्रू नहीं हावाद क्ये करता तो इसको आप करेंगे तीन से अगर ज्यादा उपर ले जाएंगे त्रेफ सेक्टी होगा अभी बताऊंगा आपको तरीका तेकिन अभी आपको क्या करना है सिंगल हैं कर सकते हैं डबल हैं आपको ऐचे करना है ऐसे यहां तक लाना है बस मूँ के सामने तक ऐसे दस से बारा बार या तो दोनों साथे कर यहां तो एक बार इससे एक फिर एक बार इससे दो तीन मैं रहे करी जार सैंट दो इसके थिन से क्वार कॉर्ड़ सामने बाद करें आपको शुल्डर अपना चौड़ा थिखाना है मतलब इसे बवाल तरीके से लूग जूआ को साइड वाला तरीकर से तो आपको ज्यादा अपड्र के समाना ही तिया तो बशेका घाएगा अपने अप आपने ये तक हहा जाएंगाई खुझी हो जाए रहेगा हैं अब पर क्यों कुछी एजन करना एक अथ हैं सीधा हाथ एक एक तिंदा नहीं थे ज्यादा तोड़ा बेंड अब यहां तक लाएंगों फिर शोडाउन में करना है बारा से पंदरा शिलो गट्रोर श्लॉ और का एक बहुत्वर्त हैं पाथ है जो लोग छोड़े लहां है अभे तुमको नहीं नहीं चोड़े ठीके ना यह है पीछे बाला यह अगर अच्छा रहगा तभी जो सोल्डर का लुक है राउंड राउंड लगेगा भवाल मचाओगी इसके लिए वन अब बेस्ट इसके लिए पुराने जवाने चलिया रहे है वही सबसे बेस्ट है इसे जुख जाओ जुख जाओ नमल को यहां रखो और यहां पला के स्क यहां प्रजाओ अरव जाओ भीज़ा यह थीप को टीकिनेगोगें अब धिन देशाय को फीछ ऊंप पीस यहां रियल रियल अलत्रॉइज को यहां आयसे थूट प्लैइस डिया स्टॉटिख लिया है यहां तो यहां बेस्कों प्लिया है इसे डिया स्टूज हाँ तिए ब बहुत से लोग देगा पूलप नहीं करते हैं तो उनके लिए भी मने आफसन छोड़ा है तो आप पूलप से स्टार्ट कर सकते हो लेकिन जो हमारी डंबल से रोइंग करेंगे तो यह वनाप दबेश एक्सराइज जो तुम्हारी बैकवा को फार देगी कुछ खन्नाने है कर दो कि कोहनी ऊपाले जानी है कोहनी ऊपाले जानी है गुरू उपर होल निचे सलो तीन से चार से एक बार में 15-20 हटके भारा जाएगी दूसरी जोग सण साहिज होगी थोड़ा अगर पांच किलों को थोड़ा आफ तोनों खोलके एक कर देज़ाल है अगर दसक्रों के तो पांचे कर लो यह है हमारा थादूर यह जो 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 यह वाइचा पाइच जो आपको निए पटेव गुटने पटो यह हमारा वन हैंड वन हैंड शिंगल डंबल रोइंग इसमें क्या ना कि कोई इस अचीज हो चोला तो अचीज अचीज और रख लो एशी जिस जिस पर आ टीक है ऐसे कर लो इस वाले को थोड़ा बनाएंगे याल मतलब आइसे होता है लेकिन थोडा याल मतलब थोड़ा तोड़ा ऐसे कर लिया अब आभी गया अँज़ा शिदा कि या आःसे यह इसको रिख जो चार दो यह बवाल चीज है इसको आप ट्राइघ कर दो डिसे इस पर 15 ब्र से जादा नहीं करना है कि अगएक कि जो धुश करूप नहीं करना कहीं लेकिन इसको लोग सोच है बहुत हैं वी ट्र से देड लिप कर सकते हो अगर फ़यंगे पशरी कर सकते हो अगर आगर तरीक चुछ पायदा उतना हो गालेकिन इस ट्रेंद है ढग को बैक बना तो ऐसे कर लेता है बाइक बाहर रहेगी कोई समको कम डिसन जाना है को लेरी वील के सामने ड्रामे बाजी करना है तो हमको नार्वा दखना है अपने डंबल भी आइसे पकड़ लिए ना अच्छी कर बहुत अच्छा कर रहो आज से पकड़ लिए चेस उपर रख लो तिक है अब नीचे जाएंगे उपर आके इसे बैक को सीधा ठीक है ना आइसे तो एक दम नीचे आई से नहीं जाना है यही वाला ड्रम आइसे जाब आप बुरा बश्ट हो जाए तो थोड़ा सा बेंड करें नीचे जाके थोड़ा बेंड किये आइसे यहां पर टच कराए फिर य काम लिए जब तक आप आएसे नहीं करेंगे बैक नहीं आएगा तो आप सिर्फ आइसे नहीं थेके ले जाके बैक से यह तो इससे आप एक बार में 20 से 30 करोगे तीन से 4 चे लगोगे वारा आप तुम्हारी में आए यां जो सुख रो आइए शूंट कर्वार क्या कर रहा ह नहीं कvar हाट कर निकमर करthirds यह अने जूवारा सकते हैं आपनाब आ मिया सीर्ट सब्छेक्राइज करो टेक्स्केज़ करो कि यहां पर बुटे लोग एक बुटे करना दिश्याइब कर दीक है था ज़िए अपर बाइसे जा के यह भाग ना चाहिए यह नीचे पॉटे कि ढूगिए छुट ध्यान देना बाइसे फोकस करना फुला इस एक पावर्थ सारे इसको करना है पंदरह से वीस तीन सेट में ब यह इसे बाहने ले जाना है एकदम सीधे है मर कर हमार करल से बाइसे का साइज बढ़ता है क्योंकि लंबा का है को ट्रेंड करता है समझ रहो जिसको भी आप एक बारे 15-20 तीन से लगाओ बाइसेप को फार्ट के बाहा दो पहले एकसाइज बाइसे थी हैट के लिए दूसरी के लिए एक हेड यह भी होता जिसे तुम्हारे बाइसे प्रेक्टेक्टी लगता है उसके लिए हमार एकसाइज होगी इनर मतलब की उसके लिए हमार एकसाइज होगी हैसे करेंगे हैमर कल को ऐसे ले आते है आप हैमर कल अभी हैसे कर रहे थे लेकिन अभी हैसे कर रहे थे यह आईसे पुरा सीने कर सामने यह होल्ड यह होल्ड यह होल्ड यह होल्ड इसकी बहन की फार्द सालेक देखा जगा होता है इसको भी आपको तीन सेट लगाना है रेव पिध्यान वही 15 से 20 तीनों आईशे टेंड लो गए बावाल मच गया उसके साथ अप फुराम ट्रेंड पार शेल शेल कर सकते हैं जो फुराम थाट फटके बाहर आजा सब्सुटर करना थी समझ पी तीन सेट भाई सब्सुटर कि अब आगया सट करेंगे लेग सुनो इतनी बड़ी गाडी लेक उबर बारी सारी लेके टार पतला रख रहे हो आईसे काहे कर रहे हो इससे बड़ी साथ काई से ट्राइफ टें कर सकते हो पूरा हपते काउट प्रान कमलीट हो जाएगा पहली जोग साइज होगी आप करेंगे फ्री वेट स्क्वार्ट मारा है अपने परोगा थोड़ा नइस और अपने हाथों को रखेंगे आई से और अपने जांक पीछे ले यह आई से 90 डिगरी फिर उपर पुराइब इसक्वीज 90 degree squeeze 90 degree squeeze इसको आप कर सकते हो भाईया एक बार में 40-50-70-90 सो जिता हो तुमारे तागात हो जोग तो 3-4 से लगा लो बहुत हो जाएगा उसके साथ हम लोग कर रहा हैं घंबल से आइसे पढ़के इसको आप करेंगे यहां पर सीनेक समा रख लो यहां पसटा के ऐसे ले जाओ थोड़ा इसे लेगा आपका जो लेग है वो जादा ट्रेंड होगा बावाल मचाग एफ्रेक दोगे यह बहुत बहुत बाल एक्सरसाइज इसको आप कर सकते हो भाईया तीन से रिव टेंसर मही 15 20 बाल एक्सरसाइज जो है लेक की लाश और सबसे बाल वाकिंग लंजेज आप ऐसे कर सकते हो वन अगे बढ़ो तू फिर अगे बढ़ो थ्री जहां तक जाना हो चले जाओ लेक को फाल को रख दो अब बात यह कि हमारे बाद जगाई नाइब जाए कि को किसे कर बाई एक फिर रखा ही बाले से दो फिर यह रखा तीन आइसे फाड़ फैग दुना दिक्कत क्या है अब बात परते है आएफ की लेक तो कंप्लीट हो गया सब कुछ कंप्लीट हो गया आएफ की एक्सरसाइज का इसे करें आइसे लेड जाओ जमीन पर पहले हम लोग करें अब जमीन पर तच रहेगा अब ऐसे जाएगे इतना बस इतना होल्ड नीचे जब यहां पर जारें उपर तो पेड को इसे नीचे दाबो अईसे नीचे दाबो साव अंदर ही चो बचितना इतना पूरा क्लोक कर दो इतना ही उपड ले जाओ आइसे और यहां पर लोट इसको अब चार सेट लगा सकतो एक बार में पंदरा सेविश एक डम सीलो लिजय के से हीद दिया करो दूसरे साइड लोवर अपस के लिए माइक से तुरो फश गपार वाइम रहे यह यह लोवर आपस को फाल के रख देंगी यह यह अराम से सीलो सीलो लेग रेजेज है ले जोगर हमारी साइड के लिए साइड के लिए कुछ नहीं करेंगे अपने पै्र उखा लेंगे अपने चूतऊर पे आ जाएंगे हाथव को इसलेवानट प्रिद ट्री फोड खाईट के लिए कंप्लीट हो जाएगी रेस की बात कर रहे हैं में लोग फ्लील किसाथ कर सकते हो स्रक्स कर लो डंबल को उपले जाके से ट्रैप्स को हीजी दो बहन के हीज साले के फार्ट फैक दो ऐसे एक बार में 40-50 अगर पांच लोग अगर 10 किलो को हो पचीज बीस किलो को तो 12-15 जहीं से डंबल उसके हिसाब से कर ले ना तीन से डिसको भी लगाओ पुर्य हप्तेक हो कंप्लीट हो गया अब किसी की जुरतन है तुम तुम सीख गय हो ना अब काम करना स्टार्ट करो दबाग खाओ रेल के अगदम खाओ और तबाग वर्काओट करो बाडी बनाओ परसलाटी एच्छी करो बै तभी तो बाल मचाओगे तभी जहां ख़ए लोग कहेंगे किसका तगराया स्वरुआ वीडियो छे लगा हो मस तरहो तुम बर्काओट कर लाइक वाइक छोड़ो बै जय हैं